मोहतरमा डीसी ने खुद ये सवाल किया माइक्रो फाइनेंस मैनेजर्स के कि ऑथराइजेशन है कि आप ग्रुप लीडर्स अपॉइंट करें। सो घरों घर के अंदर संघ ये वैनिश किया जाएगा और ग्रुप लीडर्स को टर्मिनेट किया जाएगा कि अगर कोई माइक्रो फाइनेंस रिकवरी ऑफिसर किसी भी महिला के ऊपर जुल्म कर रहा है, प्रेशर बिल्ड कर रहा है, तो महिला को जाकर नज़दीकी police स्टेशन में कंप्लेन करना और वो कंप्लेन दर्ज करना और उनको अरेस्ट करना उनको और उनके ऊपर एक्शन लेना। इनके पास से पैसे लेते हैं इंश्योरेंस के, मगर वहां पर इंश्योरेंस अप्लाई नहीं करते, लोगों को डरा रहे हैं। ये ये सीधा सीधा है कि माइक्रो फाइनेंस कल की मीटिंग के भी वो गाइडलाइंस को भी उन्होंने वायलेट कर दिए। अगर इसी तरीके से चलेगा तो डिप्टी कमिश्नर मैडम से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं हम कि you should take strict action, क्योंकि कल रात में हमारे डिस्कस हुआ और आज सुबह में ये लोग इस तरीके इस अंदाज से स्क्रिप्ट बनाकर पूरे लोग हर जगह ग्रुप लीडर्स और औरतों को परेशान करना शुरू किए। जैसे जो डीसी ऑफिस में जो मीटिंग हुई, जो वीकली पेमेंट होता था संघों में, जो वीकली पे करना रहता था, वो वीकली जो हफ्ता हफ्ता भरने का उसको कैंसिल करा के उसको मंथली करने की भी डिमांड रखी गई हुई है वहाँ पे। और उसके साथ जितने भी ये माइक्रो फाइनेंस जो घरों के अंदर चल रहे थे, वहाँ पर ये सवाल हम लोग रखे कि घर में बैठ के कारोबार करने का ट्रेड लाइसेंस इनको किसने दिया? ये ऑथराइजेशन क्या आरबीआई से आई हुई है, गाइडलाइंस आरबीआई से आई, या कोई मतलब ये ऑथराइजेशन कहीं से कानूनी नहीं है। ये ये लोग एक स्ट्रैटेजी बनाकर घरों के अंदर बिजनेस कर कर ग्रुप लीडर को बनाकर ये बिजनेस कर रहे हैं। ये तो वहाँ पे ये भी बात रखी गई कि ग्रुप लीडर्स किस बेसिस पे अपॉइंट किया गया। ये खुद डीसी मोहतरमा डीसी ने खुद ये सवाल किया माइक्रो फाइनेंस मैनेजर्स के कि ऑथराइजेशन है क्या आप ग्रुप लीडर्स अपॉइंट करें। सो घर में बैठ के कारोबार करने का ट्रेड लाइसेंस है क्या इनके पास, और कौन से ऑथराइजेशन पे ये बिजनेस घर से लेन देन का कारोबार हो रहा। तो ये चीज़ को भी बंद किया जाएगा। जहां पर आपके ऑफिस है वही ऑफिस पे आप लोग वहीं पे बुलाएंगे और वहीं पे उनका जो भी पेमेंट है, कलेक्शन है, वो वहां पे करेंगे। घरों घर के अंदर संघ ये वैनिश किया जाएगा और ग्रुप लीडर्स को टर्मिनेट किया जाएगा। और जो ग्रुप लीडर जिस कोई भी महिला को, कोई भी घर वालों को परेशान कर रहे हैं, उनके ऊपर माइक्रो फाइनेंस वालों के तरफ से भी स्ट्रिक्ट एक्शन होना और police प्रशासन से भी स्ट्रिक्ट एक्शन होना। और साथ ही साथ ये बात भी वहाँ पर मोहतरमा ने रखी है कि वो police कमिश्नर और सुपरिटेंडेंट police एसपी को भी इन्फॉर्म किए हैं कि अगर कोई माइक्रो फाइनेंस रिकवरी ऑफिसर किसी भी महिला के ऊपर जुल्म कर रहा है, प्रेशर बिल्ड कर रहा है, तो महिला को जाकर नज़दीकी police स्टेशन में कंप्लेन करना और वो कंप्लेन दर्ज करना और माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट के वो जो क्रिमिनल्स जो क्राइम करते हैं आके उनके ऊपर इमीडिएट अरेस्ट करके उनको अरेस्ट करना उनको और उनके ऊपर एक्शन लेना। ये बात भी रखी गई हुई है मीटिंग के अंदर। और उसके साथ साथ यहाँ पर हमको ये भी मालूम पड़ा कि इंश्योरेंस जो जितने भी औरतें खवातीन जो लोन लेते हैं उनके इंश्योरेंस के ढाई हज़ार तीन हज़ार रुपये कट करते हैं वो।
तो सोर्सेज से हमको ये मालूम पड़ा कि ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा स्कैम चल रहा, इनके पास से पैसे लेते हैं इंश्योरेंस के, मगर वहाँ पर इंश्योरेंस अप्लाई नहीं करते। तो इस इस डिमांड पे, इस इस क्वेश्चन पे मोहतरमा डीसी ने माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट को ये कहा कि आप जितने भी इंश्योरेंस अप्लाई करें वो इंश्योरेंस के कॉपी जितने भी बोरोवर्स हैं उनको दे देना आप कॉपीज वो चीज़ पे। तो ये जितने भी लोन के जो बोरोवर्स हैं, जो भर रहे हैं, जो नहीं भी भर रहे हैं, आपको हक है ये पूछने का कि आप इंश्योरेंस की कॉपी उनसे पहले आपको पूछना है। तो बहरहाल ये बड़ी बड़ी शर, बेशर्मी की बात है ये माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूट के लिए कि कल शाम में हमारी दो घंटे की मीटिंग हुई, कल शाम में ये चीज़ें ये ये पॉइंट्स को डिस्कस किया गया। उसके बाद भी सुबह उठते ही सुबह सात बजे से ये लोग औरतों को, ग्रुप के लीडर्स को हर जगह घरों पे पहुंच के बोलते हैं कि कल डीसी ऑफिस में मीटिंग हुई और डीसी मैडम ने बोले कि पैसे जितने भी लोग नहीं भर रहे उनके पास से पैसे लो, अगर उन्होंने पैसे नहीं देते हैं तो उनके ऊपर केस करके police को लेके जाकर उनको अरेस्ट करो बोल के ऐसी घटिया बात, ऐसे घटिया अल्फाज यूज करके लोगों को डरा रहे हैं। ये ये सीधा सीधा है कि माइक्रो फाइनेंस कल की मीटिंग के भी जो डिस्कशन उसको भी, वो गाइडलाइंस को भी उन्होंने ये कर दिए, उन्होंने वायलेट कर दिए और डिप्टी कमिश्नर के जो डिमांड जो, जो इंस्ट्रक्शन है उसको भी वायलेट कर दिए। साथ ही साथ लीड मैनेजर जो साथ में थे, नोडल ऑफिसर जो साथ में थे, उनके भी बातों को, उनके भी गाइडलाइंस को ये लोग वायलेट कर दिए हैं। तो अगर इसी तरीके से चलेगा तो डिप्टी कमिश्नर मैडम से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं हम कि you should take strict action, क्योंकि कल रात में हमारे डिस्कस हुई और आज सुबह में ये लोग इस तरीके इस अंदाज से स्क्रिप्ट बनाकर पूरे लोग हर जगह ग्रुप लीडर्स और औरतों को परेशान करना शुरू किए इस पे। तो मैं तमाम महिलाओं को मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि हम लोग क्लियरली बोल दिए, हम लोग जो भर सकते हैं, हम डे वन से हमारा यही स्टेटमेंट है, जो लोग भर सकते हैं हम उनके लिए नहीं था, जो नहीं भर सकते उनके लिए था ये कि जो लोग नहीं भर सकते वो लोग आ, अपने अगर उनको प्रेशर करा जा रहा तो आज भी आप नज़दीकी police स्टेशन जाकर उनके ऊपर कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं। अगर दर्ज नहीं करे police डिपार्टमेंट से और आपके ऊपर ये तो बेफिक्र रहिए, हम लोग आज भी हैं, हम, हम।